Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि delivery रूम में आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है, कैसे आपको जोड़ लगाना है, कैसे आपको बेबी को नीचे पुश करना है और कैसे आप अपने सांसों पर कंट्रोल रखेंगे ताकि आपकी delivery आसानी से हो। फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार माँ बनने वाली हैं तो ऐसे में हर गर्भवती महिला ये जानना चाहती है कि delivery रूम में उनके साथ क्या-क्या होगा और delivery रूम में शिशु की delivery कैसे कराई जाती है। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि normal delivery के दौरान क्या-क्या होता है और किस तरीके से normal delivery होती है। तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, delivery रूम में सबसे पहले आपको लेटा दिया जाता है और आपके सभी ज़रूरी टेस्ट किए जाते हैं और बीपी नापा जाता है। जब आपके बच्चेदानी का मुंह 10 सेंटीमीटर तक खुल जाता है तब डॉक्टर आपके दोनों टांगों को फैलाकर पुश करने के लिए कहेंगे। महिला के द्वारा अच्छे तरीके से जोर लगाने से यानी कि पुश करने से शिशु के लिए बाहर आना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। जब गर्भवती महिला जोर लगाती है तो उस दौरान महिला को नीचे की तरफ काफ़ी ज़्यादा दबाव महसूस होता है और इस दौरान आपको ज़्यादा जोर लगाने यानी पुश करने की इच्छा खुद ब खुद होने लगती है और इससे राहत पाने के लिए गर्भवती महिला शिशु को अपने आप नीचे की ओर धकेलना शुरू कर देती हैं। इस समय गर्भवती महिला को जोर लगाते वक्त ऐसा महसूस होता है जैसे कॉन्स्टिपेशन के दौरान आप मल त्याग करती हैं, वैसा ही आपको महसूस होगा। इस समय गर्भवती महिला अपने टांगों के बीच शिशु का सर का दबाव महसूस कर सकती हैं। हर बार जोर लगाने से आपका शिशु आपके श्रोणी शिखर से नीचे की ओर खिसक जाएगा और आपके पुश करने से अगर आपका शिशु नीचे की ओर आ रहा है तो मतलब आप ठीक तरीके से पुश कर रही हैं। इस समय गर्भवती महिला का यूट्रस हर पाँच सेकंड में तीव्रता के साथ सिकुड़ता है और ये कॉन्ट्रैक्शन 45 सेकंड से 90 सेकंड तक जारी रह सकता है और धीरे-धीरे इनकी अवधि बढ़ती जाती है। शिशु के नीचे की ओर खिसकने के साथ ही माँ को उसका भार महसूस होता है और पहली बार अगर आप माँ बन रही हैं तो आपकी जोड़ लगाने की जो अवधि है वो कुछ घंटों तक जा सकती है और जो महिलाएं दूसरी बार या ज़्यादा बार माँ बन रही हैं तो उनके जोड़ लगाने का जो समय है वो 10 मिनट तक रह सकता है। फ्रेंड्स, कभी-कभी कुछ बच्चों का सर जो होता है वो बड़ा होता है और इस कंडीशन में महिला को कुछ दिक्कतें आ सकती हैं और ज़्यादा जोर लगाना पड़ सकता है। शिशु की सर की हड्डियाँ काफ़ी ज़्यादा बड़ी होती हैं और प्रसव के दौरान शिशु जब बाहर आता है तो ये हड्डियाँ एक साथ जुड़ जाते हैं और शिशु का सर लंबा हो जाता है, लेकिन जन्म के कुछ समय बाद ही शिशु का सर सामान्य हो जाता है। जब आपकी गर्भाशय ग्रीवा यानी कि बच्चेदानी पूरी तरह से चौड़ी हो जाती है तब आपको डॉक्टर द्वारा कहा जाता है कि आपको पुश करना है। जब संकुचन खत्म हो जाए तब डॉक्टर आपको धीरे-धीरे सांस लेकर आराम करने को कहेंगे और फिर जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होगा तो फिर आपको जोर लगाने के लिए कहा जाएगा। इस दौरान डॉक्टर आपको लंबी गहरी सांसें लेने को कह सकते हैं ताकि आपका शरीर रिलैक्स महसूस कर सके और आपके पेल्विक एरिया के मसल्स रिलैक्स हो सके, जिससे कि शिशु का जन्म आसानी से हो सके। आपको कब जोर लगाना है आपको डॉक्टर द्वारा बताया जाएगा, क्योंकि लंबे समय तक जोर लगाने से शिशु को नुकसान पहुंच सकता है। इसके साथ ही प्रसव को आसान बनाने के लिए योनि में हल्का सा कट लगा सकते हैं। ये कट छोटा सा होता है ताकि delivery आसान हो सके।
इस तरीके से normal delivery होती है। आप इन बातों का अगर ध्यान रखती हैं तो आपकी delivery आसानी से हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलूंगी ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखें।